है गाईज वेलकम टोक्षाइमा कॉना डान्स और आज के वीडियो में हम लोग सीखेंगे सबसे पहले लेफ लेग फिर राइट और फिर दो बार लेफ लेग को ऐसे टैप करेंगे और उसी के साथ दोनों हाथों को ऐसे ओपन करेंगे फिर पोजिशन चेंज करेंगे फिर से पोजिशन चेंज करके दो बार येवाला स्टैप करेंगे और अब legs के साथ करते हैं उसके बाद हम right leg फिर left leg और फिर दो बार right leg को ऐसे उठा के हलका सा पीछे की तरफ जाएंगे और उसी के साथ हमारे right shoulder फिर left shoulder और फिर दो बार right shoulder को ऐसे push करेंगे 1, 2, 3 and 4 1, 2, 3, 4 दोनों step एक साथ करते हैं यह steps complete करने के बाद हम सबसे पहले body को left side shift करेंगे और फिर right side shift करेंगे जब हम left side body को shift करेंगे तब हमारा right hand से ऐसे circle बनाएंगे और shift करेंगे और उसके बाद एक toe पर up और down करेंगे body को फिर right side जब shift होंगे तब हमारे left hand से circle बनाएंगे और shift होने के बाद फिर से toe पर body को up और down करेंगे यहां तक के सभी steps complete करने के बाद हम लोग एक step normal walk करके आगे आएंगे और फिर हमारे right leg को आगे की तरफ रखेंगे तो पर और दोनों हाथों से ऐसे खीचेंगे और फिर चार बार हमारे right leg को एसे अंदर की तरफ लाएंगे यहां दूसरे count में दोनों हाथों को एसे अंदर की तरफ cross करेंगे और चोथे count में बाहर की तरफ उसके बाद direct ही हम right leg से kick करेंगे left के बाजू में रखेंगे और left को पीछे की तरफ रखेंगे left से kick करेंगे right के बाजू में रखे right को पीछे लेंगे यह वाला step में हम हमारे दोनों हाथों को ऐसे आगे पीछे भी कर सकते है और यहां फिर दोनों हाथों को ऐसे pocket में रखे यह वाला step कर सकते है यहाँ पे हमने complete किया फिर दोनों हाथों को pocket में रखके ये kick वाला step करेंगे तो ये वाला step हमने last में complete किया था उसके बाद सीधा right leg को उठा के दो बार body को right side और दो बार left side एसे move करेंगे यह kick वाला step कंप्लीट किया right leg को उठाया और दो भार right side और left side body को move किया और दोनों हाथों को ओसे आगे की तरफ रखेंगे यह वाला step कंप्लीट करने के बाद right hand आगे की तरफ और left hand को दो भार ऐसे घुमाएंगे और clap करेंगे फिर से घुमाएंगे और फिर दोनों हाथों को इसे face पर लाएंगे और उसमें हमारा left leg आगे और right leg पीछे की तरफ जाएंगा फिर से करते हैं यहां से हम लोग क्या करेंगे कि दोनों legs को open करेंगे और right leg को अंदर की तरफ एसे दो बार bend करेंगे पहले जब bend करते हैं तब body को थोड़ा नीचे रखेंगे और दूसरी बार में body को up कर देंगे और दोनों shoulder से ये वाला step करेंगे 1,2,3,4 shoulders को ऐसे up down करेंगे और फिर right, left, right, left ये wave हम bottom से शुरू करेंगे 1,2 ये total हम 4 बार करेंगे दोनों हाथों को ऐसे pocket में रखेंगे या फिर दोनों हाथों को हम पीछे की तरफ भी रख सकते हैं ये वाला step हमने complete किया फिर right, left, right, left ये step total दो बार आएगा अब सभी steps को शरू से एक साथ करते हैं झार में अब सकते हैं इड़ सकते हैं थाहला ग्वाल